हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे YouTube channel पर दोस्तों स्वागत है। Asia cup के लिए जो है सभी टीमों को 8 अगस्त तक जो है डेट है, आखिरी डेट है कि आपको अपनी टीम का ऐलान करना है, एशियन क्रिकेट काउंसिल को देना है कि भाई हम इन खिलाड़ियों को जो है Asia cup में लेकर जा रहे हैं। तो पाकिस्तान ने पहले ही ऐलान कर दिया है और पाकिस्तान ने किन खिलाड़ियों को चुना है इसके बारे में हम आपको बताते हैं। Babar Azam कप्तान है, Shadab Khan को उपकप्तान बनाया गया है Asia cup के लिए। आसिफ अली है, Fakhar Zaman है, Haider Ali को मौका दिया गया है, जिस पर लगातार बातें हो रही है कि भाई एक यंगस्टर को मौका दिया गया है Shoaib Malik की जगह, क्योंकि मलिक को है टीम में नहीं चुना गया है। टी ट्वेंटी विश्व कप में Shoaib Malik ने बेहतर प्रदर्शन किया था और इसी वजह से सभी को उम्मीदें थी कि भाई Shoaib Malik को जो है मौका मिलेगा, लेकिन Haider Ali को मौका दिया गया है, Shoaib Malik नहीं खेलेंगे। Haris Rauf गेंदबाज हैं, उनको भी मौका मिला। Iftikhar Ahmed को, Shoaib Malik को इसलिए बाहर किया गया है क्योंकि वो ओल्डर है, यानी कि बूढ़े हो गए हैं, इसी वजह से मौका नहीं दिया गया। लेकिन Iftikhar Ahmed को देख लीजिए तो ये खुद चाचा लगते हैं, लेकिन इन्हें यंगस्टर के तौर पे मौका दिया गया है। Khushdil Shah है, Mohammad Nawaz है, Mohammad Rizwan है, Mohammad Wasim Jr है, इसके अलावा Naseem Shah को मौका मिला है। हसन अली की जगह पे शाहीन शाह अफरीदी, Shahnawaz Dahani और Usman Qadir को मौका मिला है। एक बार फिर से मैं आपको बताना चाहूंगा, Asia cup के लिए पाकिस्तान टीम का ऐलान हो गया है और इन खिलाड़ियों में Babar Azam है, Shadab Khan है, आसिफ अली है, Fakhar Zaman है, Haider Ali है, Haris Rauf, Iftikhar Ahmed, Khushdil Shah, Mohammad Nawaz, Mohammad Rizwan, Mohammad Wasim Jr, Naseem Shah, Shahnawaz Dahani, Shaheen Shah Afridi और एक स्पिनर के तौर पे जो है Usman Qadir को लिया गया है। तो ये है एशिया के Asia cup के लिए पाकिस्तान टीम। आपको ये टीम कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही Shoaib Malik के बारे में आप क्या कुछ कहना चाहते हैं ये भी जरूर मेंशन कीजिएगा। धन्यवाद।